हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका Gear Institute के यूट्यूब चैनल में। आज का हमारा टॉपिक जो है वो है पार्ट्स ऑफ आईसी Engine. देखिए, इंटरनल कंबस्शन Engine के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं उसकी सारी डिटेल हम पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, हमारे पास इंटरनल कंबस्शन Engine है। यहाँ पे अलग-अलग पार्ट्स दिखाए हुए हैं, ठीक है, और इसकी मैं पूरी एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ, तो मेरे साथ बने रहिए। यहाँ पे देखिए, हम एक छोटी सी वीडियो देखते हैं जिसमें क्या है कि असेंबली दिखा रखी है, ये मेन पार्ट्स जो हैं उसकी असेंबली दिखा रखी है। तो ये देखिए, ये ड्रॉ किया हुआ है सॉलिड वर्क्स में। तो मैं चाहता हूं कि आप भी सॉलिड वर्क्स जरूर सीखें यार। ये देखिए कितना खूबसूरत है। अब ये यहाँ पे जो है वो है piston, ठीक है, ये है piston, और ये पार्ट जो है वो है connecting rod, ये वाली जो लेंथ है, और ये है crankshaft, ठीक है। तो इसकी असेंबली बनाई हुई है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देखिए ये एक्सप्लोडेड व्यू है Engine का। Engine के काफी अलग-अलग पार्ट्स हैं जो यहाँ पे दिखाए हुए हैं, ठीक है। इसमें हमारे पास कंप्लीट है, इतना नहीं हम पढ़ेंगे कि हर डिटेल, छोटी सी छोटी डिटेल नहीं पढ़ने वाले हैं। मेन मेन पार्ट्स और उसकी मैन्युफैक्चरिंग किस तरह से है, उसका मटेरियल कौन सा है, वो सारी डिटेल हम पढ़ेंगे। तो यहाँ देखिए, ये सबसे पहले है हमारा Cylinder ब्लॉक। देखिए, जो हम बोलते हैं ना कि जो piston Cylinder में चल रहा है, Cylinder में चल रहा है, वो क्या होता है कि इस तरह का होता है, इसको Cylinder ब्लॉक बोलते हैं। तो ये Cylinder ब्लॉक के अंदर piston मूव करते हैं। तो यहाँ पे तीन Cylinder वाला Engine जो है उसकी एक फोटो है। इसमें हमारे पास Cylinder बताया गया है कि किस तरह का होता है, ठीक है। और आगे चलते हैं, देखिए Cylinder ब्लॉक, इसमें हम पढ़ेंगे थोड़ा थोड़ा और इसकी डिटेल देखेंगे। देखो क्या होता है, it is a container fitted with a piston. ये कंटेनर है जिसके अंदर piston है, where the fuel is burnt. तो इसमें फ्यूल बर्न करता है और पावर इज प्रोड्यूस, तो पावर प्रोड्यूस होती है, ठीक है। और इस Cylinder के अंदर सारा कुछ होना है। तो Cylinder is the main body, तो मेन बॉडी है आईसी Engine की। Cylinder is a part in which the intake of the fuel, compression of the fuel and burning of fuel take place. आता है फ्यूल, कंप्रेस होता है और फिर बर्न हो जाता है। ये सारा कुछ Cylinder के अंदर होना है। और इसका मेन फंक्शन क्या है, is to guide the piston. Piston को गाइड करना इसका काम है। हमारे पास piston जो मूव करेगा इसके अंदर अंदर ही मूव करेगा। तो ये इसके ना देखो, एक तरह से piston को ये गाइड कैसे कर रहा है, ना तो piston इधर जा रहा, ठीक है, इस साइड नहीं जा रहा, कहीं रोटेट नहीं हो रहा, सिर्फ इसके अंदर ही मूव कर रहा है ऊपर नीचे। तो इसको ये गाइड कर रहा है एक तरह से। At the upper end of the cylinder, the cylinder head and at the bottom the crank case is. हमारे पास Cylinder के ऊपर क्या क्या है वो बताया गया है। Cylinder हेड है और क्रैंक केस है जो नीचे होता है, ठीक है, वो इसके साथ जोड़े जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए ये हमारे पास है क्या है, Cylinder ब्लॉक। देखिए one two three four five six, तो सिक्स Cylinder Engine की फोटो है।
इसमें मटेरियल देखो, और कास्ट आयरन का बना होगा ये, ठीक है। अगर ज्यादा डिटेल पूछता है कि अलग अलग, यार पता क्या है कि अलग अलग होता है हमारे पास मटेरियल अकॉर्डिंग टू Engine. अब पैसे की बात आती है ना, अगर सस्ता इन, आपके पास कार है या बहुत महँगी करोड़ों की कार है तो उसमें अलग अलग मटेरियल लगेंगे। तो मोस्टली जो आपके पास ऑप्शन होगा वो कास्ट आयरन का होगा, ठीक है, इसको याद रखना, कास्ट आयरन का मोस्टली होगा। और ये जो होगा वो होगा लो कार्बन स्टील। ये क्या है low carbon steel thirty C eight. ये क्या चीज है? ये चीज है कि हमारे पास ये लो कार्बन स्टील जो है वो लगाएँगे, मटेरियल बनाएँगे उसका, आ, ये Cylinder ब्लॉक बनेगा। क्यों? क्योंकि जब महँगा थोड़ा चाहिए हमें तब हम ये वाला मटेरियल यूज करते हैं। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग देखिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम क्या करते हैं, कास्टिंग, कास्टिंग फोर्जिंग भी करते हैं and heat transfer, after the heat transfer machining, ये सारा कुछ ही होता है। तो कास्टिंग मेथड मेन माने तो इसमें क्या है, मैन्युफैक्चरिंग है कास्टिंग, ठीक है, कास्टिंग के थ्रू इसको बनाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास piston. देखो ये मूव करना है, इसके ऊपर ही सारा फोर्स डेवलप होना है, तो इसको पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे पास। देखिए piston, piston is use to reciprocate inside the cylinder. तो Cylinder के अंदर रेसिप्रोकेट करेगा, रेसिप्रोकेट का मतलब ऊपर नीचे ऐसे होना, ऐसे होना, इसे reciprocation. It transmit the energy to the crankshaft through the connecting rod. तो ये बात सही है। देखो piston होता है हमारे पास, ठीक है, piston है और इसके नीचे क्या लगा होगा, connecting rod. Connecting rod आगे किसके साथ जोड़ेगी, crankshaft के साथ, ठीक है। मटेरियल कौन सा है, मोस्टली जो मटेरियल यूज होता है वो होता है एल्यूमिनियम अलॉय। ये ऑब्जेक्टिव टाइप में बहुत आते हैं क्वेश्चन, इसको बहुत ज्यादा तरीके से याद रखो ये चीजें। और मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, इसकी कास्टिंग के थ्रू होती है, तो इसको जितना याद कर सकते हैं आप इसको कर लें, ये ऑब्जेक्टिव टाइप में आपके सामने आना ही आना है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए ये देखिए हमारे पास क्या है, connecting rod. यहाँ पे ये देखो piston भी दिखा रखा है और connecting rod भी दिखा रखी है, और यहाँ पे crankshaft नीचे घूम रही है, ठीक है। तो हमारे पास piston मोशन दिखा रहा है कि piston क्रैंक, जो connecting rod crankshaft किस तरह से मोशन हो रहा है। तो connecting rod हम पढ़ेंगे, connecting rod क्या होती है, तो देखेंगे ये connecting rod की एक एग्जांपल दिखा रखी है कि यहाँ पे connecting rod है हमारे पास, ये connecting rod है और ये piston के साथ जुड़ी हुई है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ज्यादा क्लैरिटी आएगी आपको। ये हमारे पास जो रॉड है वो है connecting rod, और ये crankshaft को देखो जोड़ रही है piston के साथ, और ये Cylinder है, ऊपर ये जो है ये वॉल्व्स है, ये वॉल्व्स है। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए connecting rod, ये one end of the connecting rod is connected to the piston, ये हमें पता है कि piston के साथ जुड़ा होता है एक जो इसका एंड है, through a piston pin, piston pin लगी, while the other end is connected to the crank through a crank pin. तो जो क्रैंक यहाँ पे जुड़ा हुआ है, देखो ये रहा, तो ये यहाँ पे क्रैंक पिन लगी होगी और यहाँ पे जो लगा है वो piston पिन लगी होगी, तो इसके थ्रू जुड़ता है ये, ठीक है, समझ आ रहा है। देखिए function, it converts the reciprocating motion of the piston into rotary motion of the crankshaft. तो ये एक्चुअली कनेक्शन बना रहा है और रेसिप्रोकेटिंग मोशन को आगे ट्रांसमिट कर रहा है और crankshaft को दे, दे रहा है। जो crankshaft है वो 360 डिग्री पूरा घूमेगी। It connects piston to the crankshaft, तो ये जोड़ता है उनको, पता है हमें। और ये किससे बनता है, मटेरियल कौन सा है इसका, लो कार्बन स्टील है, लो कार्बन स्टील का बना हुआ है। और मैन्युफैक्चरिंग इसकी फोर्जिंग होती है, ठीक है, आफ्टर हीट ट्रीटमेंट। तो हीट ट्रीटमेंट के बाद फोर्जिंग होती है इसकी, ये इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है। देखिए नेक्स्ट हमारे पास है piston रिंग्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, छोटी सी चीज है लेकिन बड़ी ही जरूरी चीज है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये जो होते हैं ये piston रिंग्स होते हैं, ये piston रिंग है। ये इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, इसकी मतलब इसका फंक्शन क्या है, ये कौन से मटेरियल, पूरी डिटेल बनाएंगे इसके, ठीक है। काफी अच्छा है ये, और piston रिंग काफी मदद करता है आपको Engine को स्मूथ चलाने में, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे ये रिंग बता रखी है, ये रिंग है हमारे पास, ये रिंग उतार रहे हैं और यहाँ पे ये रिंग दिख रही है, देखेंगे आगे, देखिए यहाँ पे भी ये रिंग्स बताए हुए हैं, ये देखिए। तो ये कटआउट है Engine का, इसमें हमें दिख रहा है। आगे चलें तो piston रिंग किस लिए है, there are, these are used to maintain a pressure tight seal between the piston and the cylinder wall. तो ये एक टाइट सील बना देता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या है, यहाँ पे अगर एग्जैक्टली अगर piston को सीधा सीधा टच करेंगे ना इसके साथ, तो फ्रिक्शन इतनी ज्यादा होगी कि उसके कारण ये piston खराब हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा गैप रखते हैं और ये टच में बनाता है और ये सील बना देते हैं एक तरीके से कि यहाँ की जो मान लो ऑयल है, यहाँ पे जो आना है, फ्यूल आना है, वो नीचे ना चला जाए, तो ये एक टाइट सील बना देता है हमारा, ठीक है। तो ये सील की तरह between the piston and the cylinder wall, and also it transfers the heat from the piston head to the cylinder wall. तो ये एक ये हेड है जो piston हेड है, यहाँ से यहाँ से जो हीट है वो यहाँ से ट्रांसमिट कर देता है बाहर की ओर, तो वो हीट ट्रांसफर के भी काम आता है। These rings are fitted in the grooves that have been cut in the piston. तो piston के अंदर ग्रूव्स कट करते हैं और उसके अंदर हम डाल देते हैं। They are split at one end so that They can expand और slipped over the end of the piston. तो piston के ऊपर ये जो हमारे पास रिंग्स हैं उसमें कट लगाया होता है, ऐसे पूरा कंप्लीट नहीं बनाया, यहाँ थोड़ा सा कट होता है ताकि ये पूरा पूरा फिट बैठ सके और स्लिप करके आराम से एक्सपेंड हो सके। नेक्स्ट है हमारे पास crankshaft. देखिए जो crankshaft है ये बहुत मेन पार्ट है हमारे इस आईसी Engine का, तो इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। और ये crankshaft जो है इस तरह से लगी होती है, ठीक है। अलग-अलग Engine है, अलग-अलग तरह का मटेरियल यूज करते हैं। और ये देखिए हमारे पास इस तरह से ये मोशन है, ठीक है। अब तक तो आपको इजी वे से समझ आ जाना चाहिए ये किस तरह से किस चीज का क्या फंक्शन है, ठीक है, अलग-अलग पार्ट्स का। तो यहाँ पे देखिए फंक्शन देखते हैं। It converts the reciprocating motion to the rotating motion. तो रेसिप्रोकेटिंग को ये रोटरी में बदल देता है। It transmit power to the flywheel, flywheel को पावर देता है, ये हमें पता होना चाहिए। It receive power from flywheel, तो ये दोनों चीज कर रहा है, है ना। फ्लाईव्हील का फंक्शन क्या है, फ्लाईव्हील एक्चुअली ये देखो यहाँ पे अगर मैं फ्लाईव्हील लगाता हूँ, यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये crankshaft जो फ्लाईव्हील को चलाएगा एक बार, किसमें, पावर स्ट्रोक में। लेकिन बाकी जो होते हैं कौन से होते हैं, सक्शन होता है, कंप्रेशन होता है और एग्जॉस्ट होता है, उसमें फ्लाईव्हील crankshaft को चलाएगा। पावर स्ट्रोक में ये इसको फ्लाईव्हील को चलाएगा, फ्लाईव्हील फिर crankshaft को बाकी तीन में चलाएगा, ठीक है। तो फ्लाईव्हील आप समझ सकते हैं, मैं ऊपर लिंक दे रहा हूं आपको, वहां से आप फ्लाईव्हील की सारी फंक्शनिंग देख सकते हो, बड़ा ही इजी है उसको समझना। और ये मटेरियल कौन से, अलॉय स्टील से बना होता है, ठीक है, अलॉय स्टील से। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग मेथड है फोर्जिंग, तो फोर्जिंग से बन, बनाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फ्लाईव्हील। देखिए फ्लाईव्हील जो है यहाँ पे ये पार्ट लगा हुआ है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फिर से मैं कहूंगा कि फ्लाईव्हील पे मेरी वाली वीडियो आप देख सकते हो, ऊपर आई जो बटन है उस पर क्लिक करके आपके पास लिंक आ जाएगा। फ्लाईव्हील का फंक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है, इसको जरूर समझें आप, ठीक है। तो फ्लाईव्हील किस तरह से फंक्शन करता है, it absorbs energy during power stroke and supply it during remaining stroke. जो मैंने पहले भी आपको बताया वो सारा काम किसका है, फ्लाईव्हील का है। Flywheel keeps the crankshaft rotating at uniform speed, ठीक है। तो वो यूनिफॉर्म स्पीड से उसको चलाता रहेगा, ये नहीं है कि अचानक से जो crankshaft की स्पीड बढ़ गई अचानक से कम हो गई, ऐसा नहीं है। तो यूनिफॉर्म स्पीड बनाने के लिए क्या करते हैं हम, crankshaft के साथ फ्लाईव्हील लगा देते हैं। आगे चलते हैं, देखिए मटीरियल कास्ट आयरन से बनता है और ये कास्टिंग के थ्रू बनता है, ठीक है। कास्ट आयरन इसका मटेरियल है और कास्टिंग के थ्रू इसको बनाया जाता है। तो यहाँ पे ये एक पिक्चर है जो आपको समझाने के लिए कि यहाँ पे crankshaft और फ्लाईव्हील किस तरह से जुड़े हुए हैं, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर एंगल से आपको समझाऊं और आप ताकि आपको इजी वे से समझ आ सके। ये कुछ मेन पार्ट्स थे, इसके अलावा एक और मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें और बाकी पार्ट्स भी कवर करूंगा। ये आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
और आप यहाँ पे जो गोल बटन आएगा इस पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को। Thank you, thank you so much. मेरी बनाई हुई और वीडियो देखना चाहते हैं तो सर्च बॉक्स में लिखिए टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए Gear Institute, तो अगर मैंने उस टॉपिक पे वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी।